Hello everyone, my name is Nikhil and welcome to the channel. आज का वीडियो SSC CHSL के नोटिफिकेशन के ऊपर है। मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में, स्ट्रेटजी वीडियो था हमारा इसी एग्जामिनेशन का, SSC CHSL का दो महीने की स्ट्रेटजी मैंने बताई थी। उसके अंदर कहा था कि मंडे तक आपका आ जाएगा, मंडे नहीं ट्यूसडे को आया, कोई बात नहीं। लेकिन मैंने आपको ये भी कहा था कि एग्जामिनेशन डेट चेंज नहीं होंगे, वो चेंज नहीं हुए। दूसरी बात यह कि सिर्फ और सिर्फ वेबसाइट के एरर की वजह से ही सारा इशू आ रहा था और कुछ भी डेट के अंदर फिलहाल SSC ने कोई अनाउंसमेंट नहीं किया कि चेंज हो जाएगा। अगस्त तक नहीं, जून जुलाई में ही आपका एग्जामिनेशन होने वाला है SSC CHSL का। तो आइए आज के वीडियो में नोटिफिकेशन के सारी डिटेल देखते हैं, जो इस बार बहुत ज़्यादा वैकेंसी आई हुई है पिछले सालों के कंपैरिजन में, बहुत ज़्यादा तो क्या ही आई हुई है वो उसके बारे में बात करेंगे। क्या कट ऑफ होने वाला है इस वैकेंसी इंक्रीज होने की वजह से, क्या चेंजेस होएगा, स्ट्रैटेजी वीडियो जो मैंने बनाया था उसके अंदर क्या बदलाव होंगे, सब कुछ हम लोग अच्छे से देखेंगे आज के वीडियो में। तो SSC CHSL के बारे में बात करेंगे। जिनको नहीं पता है, CHSL का मतलब है कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल, मतलब ट्वेल्थ पास वाली ये पोस्ट है। जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट की मिनिस्ट्रीज होती है उसके अंदर जो क्लर्कल लेवल होती है और मिडिल मैनेजमेंट तक की इनकी प्रमोशन होकर पहुंच जाते हैं, वहां तक की आपकी नौकरी CHSL के थ्रू होती है। ज़्यादातर टाइपिंग वाली नौकरी इसके अंदर होती है। इन सारे पॉइंट्स के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। सैलरी से लेकर के हर एक चीज़ आपको इन हैंड सैलरी से लेकर के हर एक चीज़ बताऊंगा, एग्जामिनेशन पैटर्न, syllabus, बेस्ट किताब बताऊंगा आपको। सिर्फ और सिर्फ एक किताब से नौकरी भी निकलवाने की बताऊंगा और एक ऐसी किताब बताऊंगा जिसमें पचास परसेंट से ज़्यादा हर एग्जामिनेशन में SSC के पेपर आता है। हर एक चीज़ आपको बताऊंगा। नई वेबसाइट S S C dot G O V dot in है, dot nic dot in website पर मत जाइएगा, यही नई वेबसाइट है। अब से SSC की सारे काम यहीं पर होंगे। यहीं पर आपको दोबारा अपना करना पड़ेगा वन टाइम रजिस्ट्रेशन, जिसको OTR बोलते हैं। ये वैकेंसी की आपकी कुछ डिटेल है, वैकेंसी को देख लेते हैं एक बार। इस बार तीन हज़ार सात सौ वैकेंसी है। पिछले साल क्या थी? पिछले साल देखिए जैसे तीन हज़ार सात सौ बोला है ना, वैसे सोलह सौ बोला था और बारह सौ, लेकिन लास्ट में हमारे पास टोटल वैकेंसी निकल करके आई। उससे पिछले साल बात करें तो पीए ऐसे पोस्ट हुआ करता था, पोस्टल असिस्टेंट और शॉर्टिंग असिस्टेंट, उसकी साढ़े तीन हज़ार वैकेंसी थी, तो मिलाकर के चार हज़ार आठ सौ वैकेंसी आई थी। इसको हटा दें क्योंकि अब ये SSC cgl के थ्रू होता है, तो आप देख सकते हो लगभग यही आपके पास तेरह सौ पोस्ट के आसपास आई हुई थी। तो इसको अगर हम हटा हटा देते हैं तो हमारी पोस्ट दो हज़ार के अंडर ही रहती है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा आपकी इस बार पोस्ट आई हुई है। कितनी आई है? तीन हज़ार सात सौ बारह आपके टोटल यहाँ पे वैकेंसीज देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी ठीक बात भी है। कट ऑफ में इसका क्या आपको देखने को मिलेगा परिणाम, हम कट ऑफ में देख लेंगे अच्छे से। बट ये अच्छी खबर ही है एक तरीके से देखा जाए तो, क्योंकि ऑलमोस्ट डबल निकल रहा है, तो अच्छी बात है ये। ठीक है, अब हम लोग डेट के बारे में देख लेते हैं, क्या डेट रहने वाले हैं आपके। तो देखिए आठ अप्रैल को इसका नोटिफिकेशन निकला। आप फॉर्म चाहो तो अभी से अप्लाई कर सकते हो। कब तक? सात मई इस फॉर्म को भरने का आखिरी डेट है। ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। आठ मई तक आप इसका फी पेमेंट कर सकते हो। मतलब फॉर्म जिन्होंने भर दिया होगा, बस पेमेंट रह रहा होगा फी का लास्ट डेट की वजह से, उनको फी पेमेंट करने के लिए एक दिन एक्स्ट्रा मिलेगा। बट आपसे फॉर्म भरते वक्त कोई गलती हो जाए, आपने एग्जामिनेशन सेंटर से लेकर के कोई भी चीज़ कहीं पर भी चेंज आपको करना पड़े, तो आपको एक मौका और मिलेगा। कब मिलेगा? दस मई से ग्यारह मई, सिर्फ और सिर्फ आपका एक दिन के लिए, तेईस घंटे के लिए आपको मौका मिलेगा।
इस वक्त आप अपना फॉर्म करेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपका टायर वन, इसका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन जून के एंड में या फिर जुलाई के फर्स्ट वीक में होगा और टायर टू का एग्जामिनेशन डेट ये लोग अनाउंस करेंगे। एप्लीकेशन विंडो को करेक्ट करने के डेट यहाँ पे दोबारा मैंने लिख दिया है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है, फीमेल के लिए फ्री है, S C S T physically handicapped के लिए भी फ्री है। बिल्कुल यहाँ फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। सौ रुपये यहाँ पे हमारे लिए मतलब मेल कैंडिडेट के लिए है, वो भी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। तीन हज़ार सात सौ बारह टोटल हमारे यहाँ पर पोस्ट है। एक बार देख लेते हैं कि कितने बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई करते हैं। तो देखिए बत्तीस लाख बच्चे अप्लाई करते हैं। कब? जब पीएएसए भी हुआ करता था इसके अंदर, लेकिन जब पीएएसए हट गया, वैकेंसी सिर्फ बारह सौ बच्चे, तभी भी बत्तीस लाख बच्चे ही इस फॉर्म को भर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि इस एग्जामिनेशन के अंदर नंबर ऑफ सीट्स कम हो गई है, कट ऑफ बढ़ता जाएगा। ये जो तीन चार हज़ार सीट्स आ रही हैं ना, इससे भी बहुत बदलाव आप अगर सोच रहे हो दिमाग में कि मज़ा आने वाला है, नहीं आने वाला है, बहुत कम आपको अंतर देखने को मिलेगा, वो बात नहीं है, ठीक है। और मैं मेरी आप अगर बात मानते हो थोड़ी बहुत, तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूंगा कि आप किसी और नौकरी को भी, अगर आपकी उम्र बीस इक्कीस मैक्सिमम बाईस साल तक की है, आप सीएचएसएल आपका मेन फोकस है, तो मैं ये कहूँगा कि और भी कई एग्जामिनेशंस की तरफ अपना फोकस डाइवर्ट ज़रूर करिए, या फिर ग्रेजुएशन कंप्लीट करके सीजीएल की तरफ भी अपना फोकस डाइवर्ट करिए, वहाँ वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। और जो बच्चे पूरे सत्ताईस साल छब्बीस साल के हो चुके हैं, उनका लास्ट अटैम्प्ट चल रहा है, वो अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दें। लेकिन बाकी बच्चों के लिए कह रहा हूँ कि ये अटैम्प्ट चलो दे दो, बट इसके बाद के लिए मैं कह रहा हूँ नेक्स्ट टाइम से आपको ये चीज़ नज़र में रखनी है, क्योंकि इसकी सीट्स कितने भी हो, कुछ भी हो जाए ना, इलेक्शन ईयर में जब इतनी वैकेंसी आई तो आठ दस हज़ार कभी भी टच नहीं करने वाला, आप इस पर करियर नहीं बना सकते अपना। SSC CHSL का अगर आप मॉक टेस्ट देने में इंटरेस्टेड हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मेरे मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं। ट्वेंटी थ्री आपके मॉक टेस्ट यहाँ पे अवेलेबल है मेरे प्रीलिम्स के, यहाँ मॉक टेस्ट पे क्लिक करने पे आपको दिख जाएगा, और ट्वेंटी टू आपको मेंस के मॉक टेस्ट अवेलेबल है, ठीक है। सेक्शन वाइज भी है, करंट अफेयर्स का अलग से मॉक टेस्ट दे सकते हो, प्रीवियस ईयर को, पेपर को भी आप एज अ मॉक टेस्ट दे सकते हो, यहाँ पे आप दे सकते हो शिफ्ट वाइज, जैसे कि दो हज़ार इक्कीस का अप्रैल का शिफ्ट वन का आपको पेपर देना है मॉक टेस्ट के जैसे, तो आप दे सकते हो। ऐसे दो हज़ार बाईस का आपको मई का देना है शिफ्ट वन का, आप दे सकते हो, दो हज़ार अट्ठारह का दे सकते हो, तो आप इस तरीके से शिफ्ट वाइज भी दे सकते हो। सिर्फ निन्यानवे रुपये में अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, Knower Nikhil डॉट इन। निन्यानवे रुपये में एक महीना, डेढ़ सौ रुपये में शायद तीन महीना, ऐसा करके कुछ है, आप लोग एक बार जरूर चेकआउट कर लेना, ठीक है। और ये नहीं ऐसे, ये निन्यानवे रुपये में सिर्फ सीएचएसएल नहीं, SSC की सारी नौकरियां खुल जाएंगी। SSC का पैकेज ही निन्यानवे रुपये का है, सीजीएल हो, सीपीओ हो, एमटीएस हो, कुछ भी हो, सब कुछ खुल जाएगा आपका, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में। एज की बात कर लेते हैं सबसे पहले, तो अट्ठारह से सत्ताईस साल तक के बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। रिलैक्सेशन एज का यहाँ पर दिया गया, लेकिन पहले आपको बता दूं एज आपकी काउंट होगी एक अगस्त दो हज़ार चौबीस से, ये फिक्स किया गया है, कितना भी केस कर लीजिए चेंज नहीं होने वाला है।
और ये आपका एज का रिलैक्सेशन है, आप देख सकते हो एस सी एस टी पाँच साल का, ओ बी सी तीन साल का, फिजिकली हैंडीकैप्ड दस साल, तेरह साल हो आपका फिजिकली हैंडीकैप्ड प्लस ओबीसी जो है वो भी यहाँ पर आपको मिल रहा है। अगर आप डाइवोर्सी महिला हो, आपका डाइवोर्स हो चुका है और दोबारा शादी नहीं हुई, तो आपके लिए भी यहाँ पे एज का रिलैक्सेशन दिया हुआ है चालीस चालीस साल तक का, अगर आप जनरल हो तब भी। और उसके पास बाद आप कैटेगरी और है आपकी तो और एक्स्ट्रा भी आपको यहाँ पर दिया गया है। तो बहुत यहाँ पे आपके पास एज का रिलैक्सेशन है, एज का टेंशन मत लीजिएगा। तो अब हम लोग आ जाते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको बता दूं, यहाँ पे कई अलग अलग तरीके की पोस्ट है हमारे पास। तो आपने देखा था पी एस ए था, वो तो हट चुका है, तो अब एक तरीके से तीन तरीके की पोस्ट बच रही है। सबसे पहला आपका बच रहा है D E O, D E O grade A, वो भी आपका ministry of consumer affairs food and public distribution, ठीक है, और आपका मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। इसके अंदर जो डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी डीईओ की जो पोस्ट है उसका क्वालिफिकेशन क्या होगा, कोई भी ट्वेल्थ पास बच्चा अप्लाई कर सकता है जो साइंस स्ट्रीम से पास हो, यानी आपका साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए, आर्ट्स और कॉमर्स के बच्चे नहीं अप्लाई कर सकते इस पोस्ट के लिए। इस पोस्ट का कट ऑफ सोच रहे होगे कम जाता है, जाता नहीं है, बहुत ज़्यादा ही जाता है, बहुत बच्चे अप्लाई कर देते हैं फिर भी विथ मैथमेटिक्स। तो मैथ भी यहाँ पर आपको होना चाहिए और आप साइंस के बच्चे होने चाहिए ट्वेल्थ पास, तो आप अप्लाई कर सकते हो। और कोई क्वालिफिकेशन नहीं है यहाँ पे। परसेंटेज थर्टी थ्री हो नाइन्टी थ्री हो कोई फर्क नहीं पड़ता, करस्पॉन्डेंस से आपने ट्वेल्थ पास किया है तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, कुछ भी एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट नहीं है। सेकंड हमारा एलडीसी जेएसए वाली पोस्ट और डीईओ, इन मिनिस्ट्रीज के अलावा बाकी अदर जितने भी डीओ हैं उनकी आपकी पोस्ट और एलडीसी और जेएसए वाली पोस्ट है। इसके अंदर कोई भी ट्वेल्थ पास अप्लाई कर सकता है, कॉमर्स हो आर्ट्स हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके क्या परसेंटेज हैं, थर्टी थ्री है नाइन्टी थ्री है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। कोई भी एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट यहाँ पर नहीं है। आपको यहाँ पर यह भी मेंशन किया गया है कि फाइनल ईयर के बच्चे यानी जो ट्वेल्थ अपीयरिंग है इस साल, अभी बोर्ड का पेपर नहीं हुआ या फिर होने वाला होगा, वो भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बस एक अगस्त 2024 तक आपका रिजल्ट आ जाए, जो कि आ ही जाता है ट्वेल्थ बोर्ड का। इस साल कोई भी आप बोर्ड से दिए हो, किसी भी राज्य से हो, आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो जो भी ट्वेल्थ के अपीयरिंग बच्चे हैं वो सारे इस फॉर्म को अप्लाई कर दे। इसी चीज़ को मैंने क्लियर कर दिया क्योंकि बच्चे बहुत डाउट पूछते हैं। प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को भी लाइक कर दो, कोई भी फायदा मिलता है तो। सैलरी और प्रमोशन के बारे में आ जाते हैं। देखिए सबसे इसके अंदर जो छोटी नौकरी है सैलरी वाइज वो एलडीसी है, उन्नीस हज़ार रुपये, उन्नीस हज़ार नौ सौ, ये आपका पे बैंड है, ये लेवल टू की नौकरी है आपकी, ठीक है। जैसे लेवल फोर लेवल फाइव आपका यहाँ पर लिखा हुआ है ना, ये वैसे ही आपकी ये भी लेवल टू की नौकरी है। इसके नीचे आपकी जितनी भी है वो सारी आपकी लेवल फोर फाइव की नौकरी है, लेवल फोर की या प्लस ही नौकरी है आपकी। ये ऊपर वाली ही है एलडीसी आपका और जेएसए सबसे नॉर्मल लेवल की नौकरी है, ठीक है। और इसी को कोई भी ट्वेल्थ पास बच्चा अप्लाई कर सकता है। और नंबर ऑफ जो पोस्ट होगी मुझे भी लगता है एलडीसी जेएसए में ही ज़्यादा होगा इस बार, क्योंकि इसके अंदर किसी भी मिनिस्ट्री में डाल सकते हैं ना, तो ये फ़ायदा है एक तरीके से। इनकी इन हैंड सैलरी आपको बताता हूँ, ये फिलहाल मैंने आपको पे बैंड इनका बता दिया, लेवल बता दिया है, है ना। चार लेवल पाँच लेवल की नौकरी काफ़ी अच्छी लेवल मानी जाती है। इन हैंड सैलरी क्या होगा आपका, तो आप सामने देख लीजिए। सबसे नीचे वाले से स्टार्ट करते हैं, पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ आपके पास आएगा एज अ एलडीसी, सबसे निचले वाली आपका होगा तो, ठीक है। उसके बाद आपका ऊपर का चालीस हज़ार है, और डीईओ ग्रेड ए आपका अगर है तो चालीस हज़ार एक सौ तिरानवे, चालीस हज़ार एक सौ तिरानवे, और आपके पास लेवल फाइव वाला है तो पैंतालीस हज़ार पाँच सौ तिरालीस रुपये। नीचे वाला जो चालीस हज़ार आपको दिख रहा होगा, इन तीनों की सैलरी में आप दो दो हज़ार रुपये और प्लस कर लो एक तरीके से, ठीक है। और एक और चीज़ आपको बता दूं कि इन सबकी सैलरी में ही आप आठ से दस हज़ार प्लस कर लो अगर आप बहुत अच्छे शहर में पोस्टिंग आपकी है तो, ठीक है। तो एच आर ए आपका जो मिलेगा वो ओवर एंड अबव होगा, तो आपकी सैलरी इसके अंदर अच्छी बन जाती है। डिपेंड करता है, किसी किसी को बहुत अच्छी कहीं मुंबई भी पोस्टिंग भेज देते हैं, वैसे तो दिल्ली रहेंगे लेकिन मुंबई भी भेज देते हैं, मैंने देखा है। तो ब्रांचेज होते हैं किसी किसी मिनिस्ट्री के, तो वहाँ पर भी आपको जाना पड़ सकता है, लेकिन मोस्टली यहाँ पे दिल्ली में नौकरी रहती है आपकी, बट वहाँ चले जाओगे तो आपका एच आर ए मिल जाएगा और एक्स्ट्रा। चलो ठीक है, प्रमोशन का देख लेते हैं। तो डाटा एंट्री ऑपरेटर का आप देख सकते हो प्रमोशन यहाँ पर है और आपका एलडीसी वाले का यहाँ पर है। सबसे पहले आप एलडीसी बनोगे, उसके बाद आप यूडीसी, उसके बाद डिवीजन क्लर्क, उसके बाद असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर बनोगे। ये जो आपकी पोस्ट है SSC cgl के थ्रू आप जाते हो तो डायरेक्ट बन जाओगे, तो ये बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर भी आप देख लो, सबसे पहले आप लोग आप बनोगे कंसोल ऑपरेटर, उसके बाद सीनियर कंसोल ऑपरेटर, उसके बाद डाटा प्रोसेसर, उसके बाद सीनियर डाटा प्रोसेसर, उसके बाद आप डाटा मैनेजर बन जाओगे, ठीक है। ये आपका प्रमोशन क्या फ्री में हो जाएगा? ऐसा नहीं होता है। हर पाँच साल में पेपर होता है SSC का, उसको जो पास करेगा उसी का प्रमोशन होगा। हर पाँच साल में एक पेपर होता है, एसएस का पेपर बोलते हैं उसको, उसको जो पास करता है वही बनता है। पेपर को पास नहीं करोगे तो पंद्रह साल बाद या सोलह साल के बाद आपको प्रमोशन मिलेगा, और पेपर पास करना ही पड़ता है। वो भी नियम आप समझ लो हट ही जाएगा, कोई नियम तरीका नहीं है बिना एग्जाम दिए हुए पास करना। हर पाँच साल में होता है, जो पास करता है वही एलिजिबल होता है प्रमोशन के लिए। एग्जामिनेशन पैटर्न पे आ जाते हैं, कौन से प्रोसेस से गुजर के आपकी नौकरी लगने वाली है। तो देखिए यहाँ पे प्रीलिम्स है, मेंस है और स्किल टेस्ट है जी, यहाँ पे तीनों है, वो भी सारे के सारे पोस्ट के लिए। प्रीलिम्स और मेंस की वन बाई फोर्थ की आपकी यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग यानी पॉइंट फाइव मार्क्स की, क्योंकि यहाँ पे एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है। आइए देख लेते हैं। वैसे ही मैं अपने स्ट्रेटजी वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, फिर भी कर रहा हूँ। स्ट्रेटजी वीडियो मेरा आप लोग ज़रूर ज़रूर देख लेना, क्योंकि उसके अंदर मैंने बहुत अच्छी दो महीने की स्ट्रेटजी बताई हुई है इस एग्जामिनेशन की। मैं लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में। प्रीलिम्स के अंदर आप देख लो इंग्लिश, जनरल इंटेलिजेंस आपका यानी रीजनिंग हो गया, उसके बाद क्वांट और आपका जनरल अवेयरनेस, ठीक है, ये आपका जीके का पार्ट हो गया। इस सबके अंदर इक्वल यानी पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन दो मार्क्स का, पचास पचास मार्क्स का, तो आपके सौ क्वेश्चन और आपके दो सौ मार्क्स सॉल्व करने के लिए सिक्सटी मिनट मिलेगा, यानी साठ मिनट मिलेगा। तो साठ मिनट में आपको सौ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। One by fourth negative marking है। या आपका हो गया मेंस का। मेंस का आपको बता दूं तो सबसे पहले सेशंस हैं, सेशंस के अंदर सेक्शंस हैं और उसके अंदर मॉड्यूल्स हैं। तो सेशन का मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा, अभी आपको सेक्शन दिखा देता हूं। तो सेक्शन वन आपका ये है जिसके अंदर दो मॉड्यूल है, मैथ का और रीजनिंग का पेपर है। सेक्शन टू है जिसके अंदर आपका इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस का है। फिर सेक्शन थ्री है जो कि आपका कंप्यूटर और टाइपिंग टेस्ट है, जिसके अंदर आपका एक सेशन के अंदर ये सारा ऊपर का कवर हो जाएगा, ये आपका अलग से होगा टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। और इसके अंदर आप सुनते हो कि सेक्शनल कट ऑफ होता है, सेक्शनल कट ऑफ होता है, तो यहाँ पर देखिए प्रीलिम्स में तो कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं होता, आपको ओवरऑल पास करना पड़ता है।
मेंस के अंदर हर सेक्शन में, यानी मैथ में ज़रूरी नहीं आपको पास करना, या रीजनिंग में कम भी नंबर आ सकता है, लेकिन इन दोनों को मिला करके एक कट ऑफ होगा जो आपको पास करना पड़ेगा। वैसे इन दोनों को मिला करके होगा, है ना, तो हर मॉड्यूल में पास नहीं करना, हर सेक्शन के अंदर पास करना है, ठीक है। अब देख लेते हैं सेक्शन वाइज यहाँ पे क्या है चीज़ें। मैं एक बार स्क्रीन से हट जाता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख लो, सेक्शन वन है, मॉड्यूल वन है मैथ का और रीजनिंग का, दोनों के अंदर तीस तीस क्वेश्चन होंगे और आपके टोटल साठ क्वेश्चन होंगे। एक क्वेश्चन तीन नंबर का तो एक सौ अस्सी मार्क्स, एक घंटा आपको यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर आपको दो घंटा पंद्रह मिनट दिख रहा होगा, उस दो घंटे घंटा पंद्रह मिनट में से एक घंटा आपको मिल गया सेक्शन वन में। अगला एक घंटा आपको मिलेगा सेक्शन टू के अंदर, उसके अंदर आपका इंग्लिश का पेपर होगा, जनरल अवेयरनेस का होगा। इंग्लिश के चालीस क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस के बीस क्वेश्चन, टोटल आपके एक सौ अस्सी यहाँ पर मार्क्स का होगा, साठ क्वेश्चन आपके हो गए। यहाँ पर भी आपको एक घंटा अलग से मिलेगा, ऊपर एक घंटा और नीचे एक घंटा, यानी साठ साठ क्वेश्चन है और हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक मिनट मिलेगा। उसके बाद आपका ये है मॉड्यूल वन, पंद्रह मिनट आपको यहाँ मिलेगा। पंद्रह मिनट में आपके यहाँ पे पंद्रह क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का तो पैंतालीस मार्क्स का आपका यहाँ पर हो गया, ठीक है। पंद्रह क्वेश्चन आपके यहाँ पे होंगे, तो दो घंटा पंद्रह मिनट मैंने आपको यहाँ जस्टिफाई कर दिया कहाँ कहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड है। ये आपका हो गया सेशन वन कंप्लीट। सेशन वन के बाद आपका सेशन टू है, जिसके अंदर आपका स्किल टेस्ट लेने वाले हैं। स्किल टेस्ट में देखिए पार्ट ए के अंदर आपका डीईओ का है और एक डीईओ आपका ये है जिसके जो अदर पोस्ट है, और उसके बाद आपका एलडीसी वालों का ये है। ये दस मिनट का होगा, ये आपका पंद्रह मिनट का होगा और ये भी आपका पंद्रह मिनट का होगा, ठीक है। बताएंगे अभी इस टेस्ट के अंदर क्या होगा आगे चल के स्लाइड्स में, ठीक है। और आपको टायर टू क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी है, और आपका जो कंप्यूटर का पेपर है वो क्वालिफाइंग नेचर का है, मतलब कंप्यूटर में आपको टॉप नहीं करना, बस क्वालिफाई क्वालिफाई करना है उसके अंदर, कोई उसका और मतलब नहीं है, ठीक है। ये आपका हो गया। स्किल टेस्ट के बारे में अब हम लोग बात कर लेते हैं। स्किल टेस्ट देखिए एक ही तरीके का होगा, मतलब टाइपिंग का टेस्ट लेंगे, स्टेनोग्राफी का टेस्ट नहीं होगा, टाइपिंग का टेस्ट होगा। देखिए सबसे ज़्यादा जो आपका डीईओ है, लेवल फाइव वाली नौकरी, जो आपकी एक पर्टिकुलर मिनिस्ट्री के अंदर नौकरी है, उसके अंदर पंद्रह हज़ार की डिप्रेशंस, यानी टाइपिंग स्पीड आपकी बहुत ज़्यादा हो गई, मतलब पचास पचपन वर्ड्स पर मिनट की आपकी टाइपिंग स्पीड चाहिए। तो जिसकी टाइपिंग स्पीड अभी इस वीडियो को देखते वक्त पहले से ही पैंतीस वर्ड की चल रही होगी या चालीस वर्ड की चल रही होगी, वही इस पोस्ट को अप्लाई करेगा, वरना इस मतलब इस पोस्ट के लिए कोई फ़ायदा नहीं है फिर, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो डीईओ अदर पोस्ट के लिए है, उनके लिए आठ हज़ार की डिप्रेशन है, यानी आपका वही हो गया आपका पैंतीस वर्ड पर मिनट का आप लेके चलिए, तीस पैंतीस वर्ड पर मिनट, बल्कि कम ही हो गया। और तो ये सबसे आपका टाइपिंग स्पीड कम जो है वो यहीं पर टेस्ट ये लोग करने वाले हैं, और सैलरी भी आपके लेवल फोर की है, तो ये अच्छी बात है। और पंद्रह पंद्रह मिनट का आपका होगा। यहाँ पर जो आपका है पैंतीस वर्ड पर मिनट का टाइपिंग स्पीड होगा। हाँ, ये आपको बता दो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही भाषाओं में आप यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट अपना चुन सकते हो। यहाँ पर भी आप देख सकते हो नौ हज़ार की डिप्रेशन, तीस वर्ड पैंतीस वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड आपको चाहिए, पैंतीस आपको चाहिए इंग्लिश में, तीस चाहिए आपको हिंदी के अंदर। ये हो गया आपको टाइपिंग स्पीड जो आपको टेस्ट ये लोग लेने वाले हैं, स्किल टेस्ट है ये, बहुत कुछ उसके अंदर और नहीं पूछने वाले हैं। ये दस मिनट का आपका होगा एलडीसी का।
अब हम लोग आ जाते हैं किताबों के ऊपर कि भाई आखिर इस नौकरी के अंदर आप बता तो रहे थे कि ऐसी किताब जिसमें 50% से ज़्यादा क्वेश्चंस रिपीट होने वाले हैं, तो वो ये किताब है। मैं आपको स्ट्रेटजी वीडियो में भी इसके बारे में बताऊंगा और मतलब पहले ही बता चुका हूँ। तो आप ये देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पर ये चार ही किताब है। ये आपका ये वाला जो है ये हिंदी में है और ये वाला आपका इंग्लिश में है। तो इनके अंदर 73 years, 67 years, 73 years, 73 years के आपके क्वेश्चंस दिए हुए हैं, वो भी टॉपिक वाइज। तो आपको जो प्रैक्टिस करनी है ना इन किताबों से करिए, और गारंटी देता हूं मैं, यहीं पर मैं हूं, SSC के सारे वीडियोस में कहता हूं, SSC के सारा का सारा जो क्वेश्चन पेपर होता है वो पिछले साल के पेपरों से रिपीट होता है 50%। मैं खुद देखा हूँ एग्जैक्ट क्वेश्चन रिपीट होते हुए। तो आप अगर इनसे अपने प्रैक्टिस करते हो तो डेफिनेटली आपके एग्जामिनेशंस में आपका कोई हाथ पकड़ नहीं पाएगा और आप उस कट ऑफ के लेवल को अचीव कर पाओगे। वो बच्चे लेवल को इसलिए अचीव कर पाते हैं क्योंकि वो दबा के मॉक टेस्ट देते हैं, वो दबा के प्रीवियस पेपर्स को सॉल्व करते हैं, तो इसी वजह से वो लोग इस लेवल पर अचीव कर पाते हैं। तो ये किताब आपको जरूर परचेस करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अगर आप SSC में बहुत ज़्यादा मतलब सारे SSC एग्जामिनेशन देने हो तो बहुत इंटरेस्टेड हो तो। और ये गाइड की बात कर रहा था, अभी लेटेस्ट नया निकला हुआ, इसके अंदर भी आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स भी दिए हुए हैं और इसके अंदर आपका पूरा का पूरा गाइड भी दिया हुआ है। ये आपका लेटेस्ट वाला ही लेना, 10th addition, इसके लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। 9th वाली मत लेना, लेकिन जिसके पास पुरानी पड़ी होगी 9th वाली, क्योंकि मैंने पिछले साल भी रिकमेंड किया था, तो आप उसका उससे आपका काम चल जाएगा, नहीं लेने की जरूरत नहीं है। जिन्होंने नहीं लिया है ना वो इस किताब को आंख बंद करके ले लें, इसके अंदर आपका सारा सिलेबस कॉन्सेप्चुअली कवर हो जाएगा। उसके बाद पिछला किताब आप ले लो, प्रैक्टिस के लिए आपका काम चल जाएगा। इसके अलावा प्रैक्टिस के लिए आपको कम हल्के में चाहिए तो आप ये भी ले सकते हो। 14 साल का SSC CHSL का इसके अंदर आपके पेपर्स दिए हुए हैं, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहो तो ज़रूर इनको परचेस कर सकते हो। लेकिन आपको कॉन्सेप्चुअली एक गाइड नहीं चाहिए, हर एक सिलेबस का अलग अलग चाहिए तो देखो आप इनसे पढ़ सकते हो। शॉर्टकट एंड रीजनिंग की रीजनिंग किताब उठा सकते हो, वर्बल नॉन वर्बल भी ले सकते हो अगर बैंकिंग की तरफ रुझान है तो। रेलवे के लिए और SSC के लिए ये किताब मोर देन सफिशिएंट है, ठीक है, आप इसको भी ले सकते हो। इसके अलावा आपका फास्ट ट्रैक अर्थमेटिक, आंख बंद करके इस किताब को ले लो, राजेश वर्मा की किताब है, इसके भी लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, इससे अच्छी कोई किताब नहीं है SSC के लिए। उसके बाद एसेंशियल इंग्लिश और आपका अरिहंत की ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश, दोनों इंग्लिश की किताब बहुत ही अच्छी है, आप इनको भी परचेस कर सकते हो, जो सस्ती हो कर लेना, दोनों ही इक्वल किताबें हैं। उसके बाद आपकी लूसेंट की जनरल नॉलेज की किताब है, बहुत बेहतरीन किताब है, आप इसको परचेस कर सकते हो। और आपको करंट अफेयर्स के लिए बता देता हूँ क्या करना है आपको। करंट अफेयर्स के लिए आपको गूगल कर लो और अच्छे खासे करंट अफेयर्स के पीडीएफ मिल जाएंगे, कोई टेंशन नहीं, गूगल नहीं करना है, आपको पता नहीं चलता कौन सी अच्छी है। मेरे टेलीग्राम ग्रुप को फॉलो कर लो, वहाँ पर मैं करंट अफेयर्स के पीडीएफ डालने वाला हूँ छः महीने की, उससे आपका काम चल जाएगा, जिसमें लास्ट छः महीने का पूरा का पूरा आपका करंट अफेयर्स दिया जाएगा। छः महीने से ज़्यादा मत पढ़ना, उससे ज़्यादा नहीं आता है सीएचएसएल के अंदर। इसके अलावा आपको नई किताब से पढ़ना है तो आप मार्केट में जाइए, आपको किताब मिलेगा विजडम का, या फिर आपको किताब मिल जाएगा प्रतियोगिता दर्पण का, छः महीने का करंट अफेयर्स स्पेशल मैगजीन उठा लेना, पढ़ लेना, सौ डेढ़ सौ रुपये का आता है।
ठीक है, syllabus आप देख सकते हो नोटिफिकेशन के अंदर साफ साफ खुद ही दिया हुआ है। आपको मैं इसको क्या दिखाऊं, स्क्रीनशॉट ले भी सकते हो। अच्छा, ये पीडीएफ भी आपको डाउनलोड करना होगा ना, जो दिख रहा है, तो आपको टेलीग्राम का मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप परचेस कर लेना, वरना सर्च कर लेना टेलीग्राम पे Knower Nikhil, वहाँ पर आप अवेलेबल है। तो ये आपका हो गया इंग्लिश का syllabus, ये आपका होगा क्वांट का syllabus, और आपका सारा syllabus आपको दिख ही रहा है। आप इसको नोटिफिकेशन में भी पढ़ सकते हो, इसको तो मैं क्या ही रीड आउट करूँगा। ठीक है, ये आपका हो गया टायर टू का अलग से यहाँ पर लिखा गया है सारा syllabus, हालांकि ये भी सेम ही है, एक टॉपिक का मुश्किल से अंतर देखने को मिलता है। और ये आपका हो गया कंप्यूटर का syllabus, स्क्रीनशॉट आप ले लेना। अब टॉपिक वाइज वेटेज जो कि मैंने अच्छे से डिस्कस किया हुआ है अपने स्ट्रेटजी वीडियो में, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे, क्या किस दिन कैसे पढ़ना है, हर एक चीज़ के बारे में बताया हुआ है, आप उसको ज़रूर देख लेना। बट यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ 2020 2021 में आपका ये था टॉपिक वाइज वेटेज, और आपका 2022 में और 21 में ही आपका सारे के सारे जितने भी टॉपिक थे सबका टॉपिक वाइज वेटेज यहाँ पर दिया हुआ है। इसके बाद आपका जो इस वाले पीडीएफ में नहीं लिखा आ रहा है, जो मैं स्ट्रेटजी वाला पीडीएफ है उसके अंदर सारा दिया हुआ है, वो पीडीएफ मेरा डला हुआ है टेलीग्राम पे, आप जैसे जाओगे वहाँ पर आपको वो चीज़ देखने को मिल जाएगी। लेटेस्ट 2023 में शिफ्ट वाइज सारे की मार्किंग करके लिखी हुई है, आप उस पीडीएफ को डाउनलोड करके ज़रूर एक बार नज़र में रखना इस एग्जामिनेशन की सीरियस तैयारी करना चाहते हो तो। कट ऑफ के बारे में बात करें तो आप लोग देख सकते हो अंदाजा, ये कट ऑफ 119, 127, 143, 135, 159.5, 141.88। तो मैं जब कट ऑफ के बारे में बात करूंगा तो 156 आपका था 2023 में कट ऑफ, ठीक है, 156 के आसपास था। इसके अंदर शायद मैंने दिया भी होगा, ये देख सकते हो 153 था, सॉरी 153.9 कट ऑफ था। तो और 17,000 बच्चे यहाँ पे अवेलेबल थे, 2800 बच्चे आपके जनरल में अवेलेबल थे। तो ये थोड़ी संख्या बढ़ेगी तो कट ऑफ क्या कम जाएगा, कितना कम जाएगा, देखने वाली बात यह है। क्या 141 चले जाएगा? कोई सवाल ही नहीं उठता, 141 जाएगा आपका, अनटिल अनलेस 8 से 10 लाख बच्चे कम हो जाए आपके कॉम्पिटिशन के, नहीं जाने वाला। 141 नहीं जाएगा, कितना जाएगा? 153 है ना। कॉम्पिटिशन सिमिलर रहा, 32 लाख बच्चे रहे, उतने सीरियसनेस नहीं, तो आप लेके चलिए आपका कट ऑफ 148, 149 तक जाएगा। इससे कम कट ऑफ मत एक्सपेक्ट करिएगा और अपनी तैयारी भी मत करिएगा इस हिसाब से कि आपको कट ऑफ 140 आने वाला है। ठीक है, चला गया, बहुत अच्छी बात है भाई, हमको क्या प्रॉब्लम है, बट 148 आप कट ऑफ लेके चलिए, इसी यही कट ऑफ रहेगा बल्कि जनरल का, और आप मत सोचिएगा कि इससे कम कट ऑफ जाने वाला है। ठीक है, तो ये आपका हो गया, ये आपका ट्रेंड था कट ऑफ का। जब यहाँ पे पोस्ट ज़्यादा हुआ करती थी, 119 बहुत कम कट ऑफ हुआ करता था। ठीक है, ये आपको अच्छे से यहाँ पे कैटेगरी वाइज सारे कट ऑफ यहाँ पर अच्छे से दिए हुए हैं, आप इनको देख सकते हो। Tier one, tier two, prelims, mains दोनों। कुछ डाउट आपके रह जाते हैं, क्या इस फॉर्म को ज़्यादा एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं? आप इस फॉर्म को एक ही बार अप्लाई करना है, सारे के सारे पोस्ट के लिए एक ही साथ अप्लाई कर सकते हो, अलग अलग नहीं करना होता। क्या डिफरेंट स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं? ये पोस्टिंग आपकी ऑल ओवर इंडिया है, कहीं पोस्टिंग हो सकती है, ज़्यादातर दिल्ली में ही पोस्टिंग होती है, और इसको आप किसी भी राज्य से अप्लाई कर सकते हो, कोई यहाँ डोमिसाइल का गेम नहीं है। क्या फाइनल ईयर के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं? मैंने आपको बता चुका हूँ पहले कि बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। सारे पॉइंट्स पे मैंने डिस्कशन कर लिया है आपसे इस वीडियो में, और मुझे लगता है आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। नोटिफिकेशन डाउनलोड करना हो, अप्लाई करना हो, सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप लोग एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो बस ये था आज के वीडियो में। I hope आपको इस वीडियो से फ़ायदा मिला होगा। फ़ायदा मिला तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें अपने राउट को, और अगर आपको ऐसे और वीडियो देखने होंगे तो आपके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.